So hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम भरत और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन प्लस के बड्स नॉर्ड बड्स 2 के बारे में और दूसरी तरफ है यहाँ पर realme के buds air 5 Pro. तो यहाँ पर जो है दो तरह के मेरे पास earbuds अवेलेबल हैं और दोनों का ही जो है कंपैरिजन वीडियो आज लेके आया हूँ कि इन दोनों में से आपको कौन सा परचेज़ करना चाहिए। दोनों की जो प्राइस कैटेगरी है वो थोड़ी डिफरेंट है, तो ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या आपको इतने रुपए खर्च करने चाहिए realme के ऊपर और या फिर आपको जो है वन प्लस से ही काम आपका चल जाएगा। तो साउंड क्वालिटी में कितना डिफरेंस है, बैटरी कैसी है, सब चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर डिज़ाइन की बात करते हैं। तो दोनों का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा जो है आपको डिफरेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है बहुत ही ज़्यादा शार्प एजेस आपको देखने को मिलेगी हर तरफ से और थोड़ा सा जो साइज़ है उसका बड़ा मिलता है आपको यहाँ पर वन प्लस के बड्स के केस का। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर सिंपल सा ओवल शेप्ड जो है आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है जो कि अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने केस भी लगा रखा है, वाइट कलर का है, बहुत जल्दी इस पर स्क्रैचेज आ जाते हैं इसलिए मैंने इसको ऑलरेडी कवर कर रखा है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो दोनों की ही जो ग्रिपिंग है वो अच्छे से आ जाती है, लेकिन पॉकेट में जो है ये जल्दी इजीली आ जाएगा। realme वाला ये थोड़ा ज़्यादा मोटा हो जाता है तो अलग से जो है दिखता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों में से जो है realme वाले का जो डिज़ाइन है वो थोड़ा बेटर आपको मिलता है। चार्जिंग पोर्ट जो है दोनों में टाइप सी आपको मिलता है पीछे की तरफ, और यहाँ पर जो है आपको इधर भी टाइप सी का जो है पोर्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। दोनों में ही आपको रीसेट का बटन भी मिल जाता है कनेक्ट करने के लिए, यहाँ पर इस तरफ मिलता है वन प्लस में, और यहाँ पर जो है इधर realme में भी आपको जो है एक बटन मिलता है अलग से, जिसको आप दबा के जो है रीसेट कर सकते हैं अपने केस को। इसके अलावा यहाँ पर जो है बिल्ड क्वालिटी जो है मुझे पर्सनली वन प्लस की ज़्यादा मजबूत लगी है और इसको मुझे यूज़ करते हुए काफ़ी टाइम हो गया है। स्क्रैचेस अगर आप मैं आपको बहुत ज़्यादा पास से दिखाऊंगा तो आपको काफ़ी सारे स्क्रैचेस जो है इस पर दिखाई देंगे, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि वन प्लस की जो है क्वालिटी ज़्यादा बेटर आपको मिलती है। कई बार ये गिरा भी है, कई बार हुआ है, लेकिन फिर भी इसकी जो क्वालिटी है, प्लास्टिक का जो मटेरियल है वो काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है। जबकि यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम ग्लॉसी जो है आपको डिज़ाइन दिया गया है, जिसकी वजह से आपके जो ये जो केस है इस पर बहुत जल्दी स्क्रैचेस आ जाएंगे। ऊपर की तरफ एक कांच जैसा जो है यूज़ किया गया है realme की तरफ से, बट बहुत ज़्यादा स्क्रैचेस इस पर अट्रैक्ट करता है। आते ही मैंने इस पर केस लगा लिया ताकि इसकी लाइफ जो है बढ़ जाए, क्योंकि इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा है। प्राइस की अगर बात करें तो लगभग ये जो है सेल में मैंने दो हज़ार रुपये के ले लिए थे, जबकि नॉर्मल रेट इनका कभी कभार ढाई हज़ार तक भी जाता है। और यहाँ पर अगर मैं realme की बात करूँ तो realme मैंने जो है फोर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ की प्राइस पे आ, सेल में परचेज़ किए थे। वैसे नॉर्मल रेट जो है इनका फोर ट्रिपल नाइन रहता है। फ्रेंड्स, दोनों में ही आपको लाइट इंडिकेटर मिलता है, तो जैसे आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर फ्रंट साइड में वन प्लस में आपको जो है लाइट जलती हुई दिखाई देती है कनेक्शन के लिए। इसके अलावा यहाँ पर realme में भी जो है लाइट जलती हुई दिखाई देती है कनेक्शन के लिए। दोनों में ही चार्जिंग इंडिकेटर और यहाँ पर जो है कनेक्शन के लिए जो है आपको लाइट जलती हुई दिखाई देगी। जब आप इस बटन को दबाएंगे तो यहाँ पर जो है वाइट लाइट ब्लिंक होती हुई आपको दिखाई देगी फ्रंट साइड में, तो यहाँ पर कनेक्शन के लिए लाइट भी जल जाती है। तो इस तरह से जो है कुछ आपको डिज़ाइन और बिल्ड मिलता है वन प्लस में और realme में। आपको किसका अच्छा लगा ज़्यादा कमेंट करके बताइएगा। अब बात कर लेते हैं कि किसका जो है फिटिंग ज़्यादा अच्छी आती है। तो इनको जो है का, कानों में निकालना और रखना बहुत ही ज़्यादा ईजी मुझे लगता है एज़ कंपेयर टू realme. इनको बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप निकाल सकते हैं और जो इसका मैग्नेट है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर। फ्रेंड्स, बात करें अगर इसके डिज़ाइन की तो यहाँ पर जो earbuds का डिज़ाइन है वन प्लस का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी डिफरेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह का जो है आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम जो है ये देखने को मिलते हैं और एकदम यूनिक डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इनका, तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। और इनका जो मैग्नेट है वो इतने टाइम हो गया मुझे यूज़ करते हुए, लगभग एक साल हो चुका है इसको यूज़ करते हुए, और उसके बाद भी जो मैग्नेट की क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी मिलती है, आसानी से जो है ये गिरते नहीं है। और इसके अंदर जो है वाटर प्रूफ भी एक बारी मुझसे धुल भी गए थे, लेकिन इनको कोई भी नुकसान नहीं हुआ। बट आप ऐसा मत कीजिएगा क्योंकि ये ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि वाटर डैमेज कभी भी हो सकता है। और इनका जो मैग्नेट है वो सच में बहुत ही अच्छे से वर्क करता है, कनेक्शन भी काफ़ी फास्ट स्पीड से यहाँ पर हो जाता है वन प्लस के बड्स का। यहाँ पर जो फ्रंट साइड में आपको सेंसर भी मिल जाता है, लेकिन जब कान से आप किसी भी एक earbuds को निकालेंगे तो यहाँ पर जो म्यूज़िक है वो पॉज नहीं होता है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। और यहाँ पर जो केस की क्वालिटी है वो मैंने एज बता ही दिया है कि लेफ़्ट और राइट ये बहुत ही बढ़िया आपको जो है पेयरिंग आपको इजीली मिल जाती है। फ्रेंड्स, बात करें अगर realme की तो यहाँ पर realme के जो बड्स हैं इनकी क्वालिटी भी आपको अच्छी मिल जाती है। थोड़ा सा जो है यहाँ पर आपको एक क्लिकी साउंड मिलेगा जब बंद होते हैं तो इस तरह से जो है साउंड प्रोड्यूस करते हैं। इनको निकाल।
डालना थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। और इनका जो है आप डिज़ाइन देख सकते हैं, एकदम स्टेम शेप में डिज़ाइन है, फिटिंग बहुत ही अच्छी है इनकी, तो ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी है। फिटिंग के मामले में मुझे कोई भी शिकायत नहीं है। यहाँ पर आपको फ्रंट साइड में सेंसर मिलता है, तो जैसे ही आप इनको कान से निकालते हैं म्यूज़िक जो है ऑफ हो जाता है, तो ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी है। कॉलिंग के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, उस पर हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ पर जो है इसको निकालना और डालना वो भी कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं है, और इसकी भी जो क्वालिटी है मैग्नेट की वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलती है, तो आसानी से ये भी गिरेंगे नहीं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। और डिज़ाइन जो है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है, आप कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक एप्पल के जो एयरपॉड्स आते हैं उससे जो है इंस्पायर्ड आपको लगेंगे। यहाँ पर अंदर की तरफ एक मैश भी मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की जो है मैश आपको देखने को मिलती है, तो डस्ट वगैरह जो है जल्दी से अंदर नहीं जाएगी।
सो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन से जो है ज़्यादा लाइटर हैं। दोनों को अगर मैं कंपेयर करूँ साइड बाय साइड तो realme वाले जो हैं थोड़े लाइटर हैं as compare to OnePlus. OnePlus वाले अगर आप ज़्यादा देर कान में पहनेंगे तो आपको हल्का सा जो एक भारीपन सा फील होगा, लेकिन यहाँ पर realme वाले जो है आप ज़्यादा देर के लिए यूज़ कर पाएंगे एज़ कंपेयर टू वन प्लस। ये फॉर श्योर है क्योंकि ये थोड़े से भारी हैं। इनकी जो बैटरी है वो मुझे लगता है थोड़ी सी बल्कि यहाँ पर यूज़ की गई है एज़ कंपेयर टू realme. अगले पॉइंट की बात करते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है म्यूज़िक की क्वालिटी। किसकी जो म्यूज़िक की क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है इन दोनों में से, तो मुझे लगता है क्लियर विनर है यहाँ पर realme। Realme में जो है बेस काफ़ी बैलेंस किया हुआ है, काफ़ी हद तक बैलेंस को जो है बैलेंस किया हुआ है। बहुत ज़्यादा बूमी बेस आपको नहीं मिलेगा, मिलता है लेकिन इतना नहीं मिलता है जितना आपको वन प्लस में मिलता है। वन प्लस में जो अगर आपको एक बेस हैवी ड्राइवर चाहिए तो आप वन प्लस के साथ जा सकते हैं, लेकिन आपको एक सराउंड एक्सपीरियंस चाहिए, अगर आपको एक डॉल्बी एटमॉस का जैसा जो है सराउंड एक्सपीरियंस चाहिए जिसमें आपको डॉल्बी सराउंड भी मिले और बेस एक्सपीरियंस भी मिले, तो फिर आप यहाँ पर जो है realme के साथ जा सकते हैं। तो अगर आपको बिल्कुल एक ऐसा एक्सपीरियंस चाहिए कि आप एक मूवी हॉल में बैठें तो फिर आप realme के साथ यहाँ पर जा सकते हैं। लेकिन वन प्लस का जो साउंड एक्सपीरियंस है वो भी आपको पसंद आएगा अगर आप एक बेस हैवी अगर आप ड्राइवर लेना चाहते हैं तो इस मामले में वन प्लस काफ़ी बढ़िया है अगर आपको बेस अच्छा चाहिए। अगले पॉइंट की बात करते हैं कॉल क्वालिटी। तो कॉल क्वालिटी में मैं जो है पॉइंट देना चाहूँगा यहाँ पर realme को। Realme Air 5 Pro इस प्राइस सेगमेंट में या किसी भी प्राइस सेगमेंट से आप कंपेयर कर लीजिए, तो चाहे दस हज़ार रुपये के ईयरबड से भी आप कंपेयर करेंगे तो भी यही विनर होंगे। जितना अच्छा बैकग्राउंड के नॉइसेस को ये कैंसिल करता है कोई भी और कोई भी और earbuds जो है उसको कैंसिल आउट नहीं कर पाता है जितना अच्छे से ये वर्क करता है एज़ कंपेयर टू, चाहे वन प्लस ले लीजिए चाहे किसी और ब्रांड को भी आप कंपेयर करेंगे, realme सबसे बेस्ट यहाँ पर निकल के आते हैं कॉलिंग के लिए। तो अगर आपकी प्रायोरिटी है कॉलिंग तो फिर आप जाइए realme के साथ। बट ऐसा नहीं है कि वन प्लस में कॉलिंग ख़राब है, वन प्लस की भी कॉलिंग जो है बढ़िया है, लेकिन आपको वो फीचर्स नहीं मिलेंगे जो आपको यहाँ पर realme में मिलेंगे। realme में आपको ए एन सी मोड मिलता है, ट्रांसपेरेंसी मोड मिलता है, अलग से जो है आप अपनी हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं कितना जो है बैकग्राउंड की नॉइज़ को आपको कैंसिल आउट करना है, लेकिन वन प्लस में आपको ऐसे कोई ख़ास फीचर्स नहीं मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर realme में आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे आप बेस को जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप ट्यूनिंग कर सकते हैं इक्वलाइज़र मोड के अंदर जाकर के, नए नए अपडेट्स रेगुलर आपको ज़्यादा मिलेंगे realme के अंदर as compare to one plus. वैसे ऐप जो है दोनों में ही सेम ही यूज़ करी गई है, जो मेलोडी करके जो एक ऐप आती है काफ़ी सिमिलर सा एक्सपीरियंस उसमें आपको मिलता है, लेकिन फीचर्स ज़्यादा आपको मिलेंगे Realme Air 5 Pro के अंदर। सो फ्रेंड्स, अब फाइनल कंक्लूजन की बात कर लेते हैं कि कौन से जो है ज़्यादा आपको बढ़िया मिलते हैं और कौन से इन दोनों में से आपको परचेज़ करने चाहिए। तो अगर आपका बजट जो है चार हज़ार रुपये तक का है, चार साढ़े चार हज़ार रुपये का, तो कोई डाउट ही नहीं कि Realme Air 5 Pro best model है। हर एक चीज़ में ये आगे निकल जाता है अपने कॉम्पिटिटर्स से। और वन प्लस आप उस टाइम पे ले सकते हैं अगर आपका बजट थोड़ा लिमिटेड है, टाइट है, दो हज़ार रुपये से ऊपर आप नहीं जाना चाहते हैं तो आप वन प्लस नॉर्ड के साथ जा सकते हैं, बड्स के साथ। इसमें आपको बढ़िया जो है साउंड मिलेगा, कॉलिंग डिसेंट मिलेगी और बैटरी जो है दोनों की ही आपको ऑलमोस्ट सिमिलर मिलती है, लगभग तीस-तीस घंटे के आसपास की जो है बैटरी मिलती है, उसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं मिलता है। अ, सिंगल चार्ज में ये लगभग सात घंटे चल जाते हैं और ये जो है लगभग चार घंटे के आसपास चल जाते हैं। तो थोड़ी सी बैटरी का जो है एडवांटेज आपको realme में मिल जाएगा, बट वन प्लस भी अपनी जगह पे काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट निकल के आता है। तो आपको जो है कन्फ्यूजन थोड़ा क्लियर हो गया होगा कि इन दोनों में से आपको कौन सा प्रोडक्ट लेना चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बताइए इन दोनों में से आपको कौन सा ज़्यादा पसंद आया। I hope आपको जो वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।